हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? और सब लोग अपनी अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे, लेकिन हाँ आज हम लोग लेके आए आपके लिए Mind Map सीरीज। और Mind Map सीरीज में ऑलरेडी आपने तीन चैप्टर्स कर लिए। अब सर नेक्स्ट चैप्टर जो मैं लेके आया हूँ वो आपके साथ solutions. ये Class 12th का एक टॉपिक है जो कि मोल कॉन्सेप्ट का ही कंटिन्यूएशन पार्ट होता है। मोल कॉन्सेप्ट में जहां पे इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी खत्म होती है वहीं से ट्वेल्थ क्लास में ये स्टार्ट हो जाता है। मोल कॉन्सेप्ट में concentration terms last topic होता है, वहीं पे सॉल्यूशन का पहला टॉपिक कौन सा होता है, concentration terms. इवन जब आप Mind Map सीरीज देख रहे होंगे तो सर वहां पे मोल कॉन्सेप्ट में भी आपको concentration टर्म्स बताई गई होंगी। तो आज भी हम लोग वहीं से स्टार्ट कर रहे होंगे, आज भी हम इस चैप्टर को देखेंगे। और Mind Map सीरीज में सर एक चीज सीधी सी बात है, ये चैप्टर को आपको सारे के सारे मेजर पॉइंट्स ला के रख दिए जा रहे हैं यहाँ पे। इसके बाद इस सीरीज को देखने के बाद आप फटाफट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कीजिए, ट्राई कीजिए कि सर हमें ऐसे क्वेश्चंस सारे निपटा दूं, या कुछ एग्जांपल्स आपको बोले जा रहे हैं कि आप एनसीईआरटी पढ़िए, तो उसकी चीजें साथ-साथ में करते जाइए। ये सीरीज आपके लिए है, आपके रिजल्ट के लिए, एक होता है ना मोमेंटम देने के लिए है कि सर अगर आप खुद से रिवीजन नहीं कर रहे तो हम आपको रिवीजन साथ में करवाएंगे। लेकिन हाँ, ये साथ-साथ तभी अच्छा बना रहेगा जब आप साथ-साथ में क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, Mind Map देखेंगे और साथ-साथ क्वेश्चन साथ-साथ करते जाएंगे। अगर सर क्वेश्चंस नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करेंगे तो भी दिक्कत आ जाएगी। तो बेटर है कि आप इस लेक्चर को देखिए, इसके बाद शॉर्ट नोट्स अगर हो सकता है तो खुद बनाइए, नहीं तो सर ठीक है इसी लेक्चर के नोट्स को मतलब सेव कर लीजिए, पीडीएफ को सेव कर लीजिए और मोस्ट ऑफ द पॉइंट्स आपके कवर हो जाएंगे एक्सेप्ट न्यूमेरिकल्स। आप इस मतलब रिवीजन सीरीज में बहुत कुछ सीख सकते हैं। श्योर हो तो चलो हम लोग शुरू करते हैं Mind Map सीरीज किसका सर? हम लोग शुरू करते हैं solutions का। solutions में बात करेंगे तो सर solutions में मेरे पास मेजर चार टॉपिक्स आते हैं, concentration terms, solubility, colligative properties and Van't Hoff factor. यही चार टर्म्स में हमारा पूरा का पूरा चैप्टर हो जाता है। मिनिमम एक क्वेश्चन, मैक्सिमम दो से तीन क्वेश्चन आपको ये दे के जाएगा। ये टर्म सर आपको मोल कॉन्सेप्ट में भी मिलता है, सर ये वाली चीजें आपको कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में भी देखने को मिल सकती हैं। तो सर ये चैप्टर ना बीच का पॉइंट है जहां से बहुत सारे चैप्टर्स रिलेट किए जा सकते हैं, पक्का। तो सर हम लोग सबसे पहले बेसिक से स्टार्ट करेंगे, सॉल्यूशन को स्टार्ट करेंगे और सॉल्यूशन में सबसे बेसिक सा सॉल्यूशन का पहला टर्म बात करना शुरू करेंगे and that is what concentration terms. Concentration terms में पहला आता है मास परसेंटेज। मास परसेंटेज को हम लोग लिखते हैं डब्ल्यू बाई डब्ल्यू भी लिख देते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, तो सर अगर किसी का भी मान लो एक सॉल्यूशन लेता हूं जिसमें मैं क्या करता हूं, दो लोगों को ले लेता हूं, ए बाई बी ले लेता हूं, ए प्लस बी, दो लोगों का बाइनरी सॉल्यूशन लेता हूं। तो अगर किसी ने बोला कि sir mass percentage of, mass percentage of A बताइए, तो mass percentage of A is nothing sir, mass of A divide by total mass, total mass into क्या करूंगा, हंड्रेड कर दूंगा। किसने बोला sir mass percentage of B बताइए, तो मास परसेंटेज ऑफ बी के लिए भी मैं ज्यादा कुछ नहीं sir, given mass of B divide by W of total into क्या करने वाला हूं, हंड्रेड करने वाला हूं।
पक्का? सर मास परसेंटेज मतलब कि सर इतने रिस्पेक्ट में 100 ग्राम में से आपका कितना ग्राम है ये बता, बात करनी है। मतलब सर ध्यान से सुनना, W बाई W कहीं लिखा हुआ है तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? W बाई W अगर लिखा हुआ है तो सर मैं इसका मीनिंग आपको बताऊं तो आपको कुछ नहीं, अगर कहीं लिखा हुआ है 20% A W by W, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो सर ये होगा 20 gram of 20 gram of A is present in 20 gram of A is present in 20 gram of A is present in 100 gram of solution. 20 gram of A is present in 100 gram of solution. पक्का? सर सिमिलरली अगर मैं आपसे बात करूं कि सर वॉल्यूम परसेंटेज, या इसी को मैं लिखना चाहूं तो साइन में ऐसे लिखूंगा volume percentage V by V। Volume percentage क्या बता रहा होगा? तो वॉल्यूम परसेंटेज में देखोगे ध्यान से तो वॉल्यूम परसेंटेज भी अगेन वॉल्यूम परसेंटेज अगर आपको ए का लेना है तो सर क्या हो जाएगा, volume of A divide by total volume into क्या कर देंगे हम लोग, 100 कर देंगे। और अगर कहीं ऐसा लिखा हुआ है 20% V by V, 20% V by V किसका, A का, तो सर इसका मतलब क्या है कि 20 ml of 20 ml of A is present in 20 ml of A is present in 100 ml of solution. बस ये छोटे-छोटे लाइन का मीनिंग बस आप लिख लीजिए। आपको कॉन्सेंट्रेशन टर्म में कोई वॉल्यूम परसेंटेज निकालने को बोलेगा तो भी निकाल सकते हैं, और अगर कोई बोलता है कि सर परसेंटेज का मीनिंग बताओ तो 20 ml is present in 100 ml of solution. तो सर ये तीन दो टर्म अपने पास, ये मास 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 बाई मास है तो मास अपॉन मास हो गया। सर ये वॉल्यूम बाई वॉल्यूम है तो sir volume divide by volume हो गया। किसी ने बोला मास बाई वॉल्यूम निकालो, तो सर यहां पे थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इसका मीनिंग समझिएगा। सर इसमें फॉर्मूले से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि कहीं पे ऐसा लिखा हुआ है 20% W by V A aqueous solution लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या होता है? क्योंकि इसमें सर फॉर्मूला निकालने का क्वेश्चन कभी नहीं आएगा, आपको इसका मीनिंग समझ में आना चाहिए। सर मास 20% W बाई we का मतलब क्या होता है कि सर ए का अगर मैं बात करूंगा ए के रिस्पेक्ट में तो ये क्या बता रहा होगा कि सर 20 ग्राम, 20 gram of, 20 gram of A is present in, 20 gram of A is present in, 20 gram of A is present in 100 ml of solution. मतलब मास को मैं देख रहा हूं, मास का परसेंटेज मैं कैरी निकाल रहा हूं किसके रिस्पेक्ट में, वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में। तो सर देख लो अपने पास थर्ड टर्म जो हमारे पास आ रहा है, एक हो गया मास परसेंटेज, एक हो गया volume percentage, second third one mass by volume. 20% mass by volume मतलब 20 gram A is present in 100 ml of solution. और सिमिलरली अगर आपको अपोजिट करके दे दिया जाए तो यहां पे क्या होने वाला है, अगर मैं लिख देता हूं 20% volume by volume by volume by mass.
A aqueous solution, तो सर इसका मतलब क्या है, सर ए का एक्वस सॉल्यूशन लिया है पानी के अंदर, इसका मीनिंग क्या होने वाला है कि sir 20 M L of, 20 M L of A is present in, 20 M L of A is present in sir 100 gram of solution, 100 gram of solution. अब सर जितना हो सकता है इसकी प्रैक्टिस कीजिए। सर यहाँ मास का, मास के, मास के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, 20 ग्राम 100 ग्राम के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, या 20 एम एल 100 एम एल के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। यहाँ मास बाई वॉल्यूम है तो ग्राम को एम एल के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, यहाँ वॉल्यूम बाई ग्राम है तो एम एल को ग्राम के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। तो सर आपके पास ना चार कॉन्सेंट्रेशन टर्म सबसे बेसिक से, यहाँ कैलकुलेशन कुछ नहीं आता है, यहाँ पे सिर्फ इस लाइन का मीनिंग डिकोड करना होता है। इस लाइन का मीनिंग क्या होगा, इस लाइन का मीनिंग क्या होगा, इस लाइन का मीनिंग क्या होगा, इस लाइन का मीनिंग आपको पता चल गया, आप सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो। सर ये बेसिक चार कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स। इसके बाद मेरे पास तीन मेजर कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स और आते हैं, वो क्या-क्या है? तो सर वो है अपने पास स्ट्रेंथ, मोलैरिटी और मोलैरिटी। मैंने एक ही पेज पे दिखाया, रीजन कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। What is strength? तो सर ये क्या होता है, given mass of solute, given mass of solute divided by, divided by volume of solution, given mass of solute divided by for volume of solution. Volume of solution हमेशा किसमें लेंगे, लीटर्स में, तो इसका यूनिट क्या आ जाएगा, unit is nothing gram per litre. Sir ये क्या है, जहाँ वॉल्यूम आया मतलब ये क्या हो जाएगा सर, टेम्परेचर डिपेंडेंट हो जाएगा, टेम्परेचर डिपेंडेंट हो जाएगा ये। सर जहाँ भी टेम्परेचर डिपेंडेंट आया इस क्वांटिटी को हम उतना भाव नहीं देते। Sir volume strength is nothing, given mass of solute divide by volume of solution. What is molarity? Capital M से रिप्रेजेंट करते हैं और molarity is nothing sir, number of moles of solute, number of moles of solute upon volume of solution, volume of solution sir किसमें, ये लीटर्स में, ये क्या है मोल्स में। सर इसका यूनिट देखोगे, इसका यूनिट देखोगे तो यूनिट क्या आ जाएगा सर, मोल्स पर लीटर, या तो मोल्स पर लीटर, या फिर इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, मोलर बोल देते हैं, या फिर इसको कैपिटल एम से रिप्रेजेंट कर देते हैं। मोलैरिटी में भी वॉल्यूम आ रहा है तो it is again temperature dependent. ये क्या है, टेम्परेचर डिपेंडेंट है। ये क्वांटिटी थोड़ी ज्यादा हम लोग पढ़ते हैं, रीजन यहाँ पे दो तीन केसेस डिस्कस की जाती हैं, दो तीन केसेस डिस्कस किया जाता है। मोलैरिटी के केस में सर, मोलैरिटी के केस में हम लोग डिस्कशन थोड़ा ज्यादा करेंगे। रीजन मोलैरिटी के केस में देखो अपने पास पहला कॉन्सेप्ट मोलैरिटी के केस में क्या आता है, डाइल्यूशन का। डाइल्यूशन क्या होता है कि सर इसमें एक फॉर्मूला लगाते हैं M one V one is equals to M two V two. Dilution, अगर किसी, किसी टर्म को डाइल्यूट कर रहे हो, किसी सॉल्यूशन को डाइल्यूट कर रहे हो, तो उसका molarity into volume, molarity into volume.
Initial moles final moles क्या होते हैं? बराबर। क्यों? क्योंकि sir number of moles of solute अगर निकालने जाओगे, number of moles of solute अगर निकालने जाओगे तो molarity of volume into litres आ जाएगा। किसने बोला सर अगर वॉल्यूम यहाँ पे, अगर यहाँ वॉल्यूम किसमें दे दिया जाए, एमएल में दे दिया जाए, तो सर यहाँ पे क्या आ रहा होगा, यहाँ पे मैं बात करूँगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ मिली मोल्स आ जाएँगे, number of milli moles of solute आ जाएगा, क्योंकि वॉल्यूम आपने किसमें मल्टीप्लाई कर दिया, एमएल में। तो सर ये फॉर्मूलाज हैं। डाइल्यूशन में M one V one is equals to M two V two, क्योंकि डाइल्यूशन में सॉल्वेंट ऐड करते हैं, सॉल्वेंट इज एडेड, सॉल्यूट में कोई चेंज नहीं होता है। Number of moles of solute क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। Number of moles of solute क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, पक्का। सर इसी में एक और कॉन्सेप्ट आता है and that is known as mixing. Mixing में क्या किया जाता है, तो मिक्सिंग में ध्यान रखो, मिक्सिंग का फॉर्मूला दिमाग में रखो। मिक्सिंग में क्या होता है, मोलारिटी ऑफ मिक्सचर जब निकालने जाते हैं तो सर वहां पे फॉर्मूला होता है M one V one plus M two V two divided by volume of mixture. Volume of mixture sir अपने को दो टाइप का हो सकता है, वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर दो टाइप का हो सकता है, या तो sir volume of mixture V mixture, या तो आपका क्या हो जाए V one plus V two हो जाए। इन जनरल यही लेते हैं, इन जनरल हम लोग यही लेते हैं कि वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर क्या होगा, इन दोनों का वॉल्यूम ऐड कर दो। लेकिन कभी-कभी किसी क्वेश्चन में क्या करता है, कुछ जगह पे पानी भी ऐड कर देता है सर, वहां पे ना कुछ सॉल्वेंट भी ऐड कर देगा, सॉल्वेंट भी ऐड कर देगा, तो उस केस को क्या ले लेंगे अपने पास। तो मिक्सिंग के केस में देख लो, एक टेम्परेचर, ये डाइल्यूशन के केस और मिक्सिंग का केस, दो चीजें मुझे पढ़नी पड़ती है डाइल्यूशन और मिक्सिंग को मिला के। मोलारिटी थोड़ा बड़ा है, मोलारिटी का मीनिंग क्या होता है कि कितने मोल्स ऑफ सॉल्यूट हैं एक लीटर सॉल्यूशन में, एक लीटर सॉल्यूशन में कितने मोल्स होंगे, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, मोलारिटी। मोलालिटी इसी का जुड़वा भाई है, लेकिन सर वो थोड़ा अलग चलता है, उसको हम लोग स्मॉल एम से लिखते हैं। स्मॉल एम क्या बताता है, तो सर ये भी number of moles of solute ही बताएगा, number of moles of solute ही बताएगा, लेकिन ये सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में, तो ये क्या करता है, मास ऑफ सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में बताएगा, मास ऑफ सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में बताएगा, पक्का। मास ऑफ सॉल्वेंट किसमें लेंगे, केजी में लेंगे। मास ऑफ सॉल्वेंट किसमें लेंगे, केजी में लेंगे। सर मोलालिटी भी अपने पास, मोलालिटी जो होती है सर, इसका यूनिट देखोगे, इसका यूनिट देखोगे अपने पास, इसका यूनिट देखोगे तो यूनिट क्या होता है sir, moles divide by KG, या फिर इसी को हम लोग बोल देते हैं मोलल, या फिर इसी को स्मॉल एम से रिपीट करते हैं, स्मॉल एम से रिवाइज करते हैं। यहाँ कैपिटल एम है, वहां स्मॉल एम है, दोनों का मीनिंग डिफरेंट डिफरेंट होगा, दोनों का मीनिंग डिफरेंट होगा। ये किसको रिप्रेजेंट करता है सर, इवन इसका फॉर्मूला, एक नोटेशन याद रखिएगा, सॉल्यूशन में जब भी एक नोटेशन याद रखिएगा, कहीं पे वन और टू लिखा हुआ है सॉल्यूशन में हमेशा एक नोटेशन याद रखिएगा, कहीं वन और टू लिखा हुआ है तो ध्यान से सुनना। सॉल्यूशन जब भी बनाते हो तो पहले क्या लेते हो, सॉल्वेंट, और उसके अंदर क्या डालते हो, सॉल्यूट। सॉल्वेंट के अंदर क्या डालते हो, सॉल्यूट। तो सर वन से हम जनरली किसको डिनोट करते हैं, सॉल्वेंट को, और टू से किसको डिनोट करते हैं हम लोग, सॉल्यूट को। ये एक वर्ड याद रखना क्योंकि हर एक जगह अब यूज होगा। कहीं पे वन लिखा है मत समझ जाना कि सॉल्वेंट है, टू कहीं लिखा है तो क्या हो जाएगा, सॉल्यूट हो जाएगा। तो मोलालिटी का फॉर्मूला देखोगे तो सर इसको लिख सकते हैं number of moles of solute divided by sir mass of solvent. अगर मास ऑफ सॉल्वेंट ग्राम में दिया है तो सर इसको कितने से डिवाइड कर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थाउजेंड से। मोलालिटी का एक फॉर्मूला होता है जो इस चैप्टर में बहुत ज्यादा यूज करेंगे हम लोग, थाउजेंड अपॉन क्या हो जाएगा, डब्ल्यू वन, किसमें, ग्राम में। तो मोलालिटी का ये भी फॉर्मूला हम लोगों को काफी सारा रिवाइज करना पड़ेगा। सर मोलारिटी का भी फॉर्मूला कोई चाहे वैसे लिखने का तो वो लिख सकता है, क्या हो जाएगा, W two by M two into thousand upon volume of solution, लेकिन किस में, एम एल में। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किस में, एम एल में। तो सर ये दोनों फॉर्मूलाज को ध्यान से देख लो, स्मॉल एम और कैपिटल एम को ध्यान से देख लो। कैपिटल एम में क्या है, volume of solution, small M में क्या है, mass of solvent, mass of solvent. Sir दोनों में number of moles of solute ही है, दोनों में number of moles of solute ही है, यहां पे सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में, वहां पे सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में, पक्का। तो सर ये टोटल बेसिक्स हम लोगों ने सेवन टर्म्स किए। सबसे पहले mass by mass, volume by volume, फिर अपने पास मास बाय वॉल्यूम और वॉल्यूम बाय मास, फिर स्ट्रेंथ हो गया, मोलालिटी हो गई, मोलारिटी हो गई। फिर मेरे पास कुछ बेसिक टर्म्स आते हैं। सर मेजर टर्म्स बीत गए, अब आते हैं फ्रैक्शन के टर्म्स। जब भी आपको कोई बोले मोल फ्रैक्शन को हम लोग काई से रिप्रेजेंट करते हैं, काई बोलते हैं हम लोग, मोल फ्रैक्शन को हम लोग काई से बोलते हैं, और इसका मीनिंग देखना, अगर दो लोग हैं तो सर काई ऑफ ए मतलब mole fraction of A, mole fraction of A, mole fraction of A की बात करूंगा तो mole fraction of A is nothing, अपने moles divide by total moles, यही होगा। सर किसने बोला मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, तो सर ये क्या होगा, अपने moles divide by total moles. और यहां पे एक इंटरेस्टिंग सी बात आती है कि सर इनके कंपोनेंट्स को जोड़ दो, मोल फ्रैक्शन को जोड़ दो, सर क्या आएगा, वन आएगा। ये यूनिटलेस होता है, इसका कोई यूनिट नहीं होता है, यूनिटलेस होता है, ये यूनिटलेस होगा अपने पास। मोल फ्रैक्शन क्या होगा, यूनिटलेस होगा। मोल फ्रैक्शन क्या होता है, यूनिटलेस होता है। अगर आपको काई ऑफ ए निकालना है तो वन माइनस काई भी लिख सकते हैं, काई ऑफ बी निकालना है तो वन माइनस काई ए लिख सकते हैं। मोल फ्रैक्शन किसी एक का निकालते, दो लोगों का नहीं निकालते, एक का निकाल लो दूसरा वन माइनस कर लो, क्योंकि दो लोगों का सम क्या होगा हमेशा वन। अगर दो ही कंपोनेंट है सॉल्यूशन में, सॉल्यूट और सॉल्वेंट, तो सॉल्यूट का निकाल लो, सॉल्वेंट क्या हो जाएगा वन माइनस।
मास फ्रैक्शन इसी का जुड़वा भाई है। मास फ्रैक्शन मतलब कुछ नहीं, अगर मैं बोलूं मास फ्रैक्शन ऑफ ए निकालना है तो मास फ्रैक्शन ऑफ ए मतलब क्या हो जाएगा sir, given mass of A divide by total mass, यही क्या हो जाएगा, मास फ्रैक्शन। किसने बोला सर नहीं sir mass fraction of B निकाल दो, तो मास फ्रैक्शन ऑफ बी क्या हो जाएगा, मास फ्रैक्शन ऑफ बी क्या हो जाएगा sir, given mass of B divide by total. अब ये टोटल क्या होता है सर, अपने mass divide by sir total. मैंने हमेशा कितने लोगों का सॉल्यूशन लिया है भाई साहब, मैंने हमेशा दो लोगों का सॉल्यूशन लिया है, क्योंकि हमारे syllabus में हमेशा बाइनरी सॉल्यूशन ही होगा। देखो मैंने शुरुआत में ही दो लोगों का ही सॉल्यूशन लिया है, ए और बी का, तो हमेशा किसका लेंगे, बाइनरी सॉल्यूशन ही ले रहे होंगे हम लोग, हमेशा किसका लेंगे, बाइनरी सॉल्यूशन लेंगे। इवन मास फ्रैक्शन ऐड करके देख लो, किसी भी टाइप का फ्रैक्शन ऐड करके देखोगे आंसर आपको हमेशा ए प्लस बी का मास फ्रैक्शन ऐड करके देखो कितना आ जाएगा, पक्का। सिमिलरली वॉल्यूम फ्रैक्शन, अगर किसी ने बोला वॉल्यूम फ्रैक्शन बताओ तो sir volume fraction of A में भी देखोगे तो volume fraction of A is nothing, volume of A divide by total volume, ये क्या हो जाएगा, वॉल्यूम फ्रैक्शन ऑफ ए। किसने बोला sir volume fraction of B बताओ तो वॉल्यूम फ्रैक्शन ऑफ बी क्या होगा sir, volume of B divide by क्या हो जाएगा, V total. Again sir volume fraction का सम करोगे, sir volume fraction of A plus B करोगे, इसकी वैल्यू भी कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो याद रखना जिंदगी में तीन टाइप के फ्रैक्शन, कितने भी टाइप के फ्रैक्शन आए सबका सम करोगे कितना आ जाएगा, वन। चाहे वो मोल फ्रैक्शन हो, चाहे मास फ्रैक्शन हो, चाहे वॉल्यूम फ्रैक्शन हो, तीनों के केस में अपने पास सर मास फ्रैक्शन हो, वॉल्यूम फ्रैक्शन हो, कैसा भी हो, सबके केस में सबका सम कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, पक्का। अब सर लास्ट वन अपने पास पार्ट्स पर मिलियन, अगर किसी को पीपीएम निकालना है, पीपीएम ऑफ ए, तो पार्ट्स पर मिलियन, इसको शॉर्टकट में हम लोग क्या लिखते हैं, पीपीएम लिखते हैं। अब पीपीएम निकालने का सर दो तरीके होते हैं, पार्ट्स पर मिलियन मतलब कुछ नहीं, given mass of A divide by total mass, और कुछ नहीं, इसको किससे मल्टीप्लाई कर दो, टेन की पावर सिक्स से, क्योंकि मिलियन क्या होता है, one million is nothing, one million is nothing, ten lakhs, one million is nothing, ten की पावर सिक्स, यही होता है शायद। सर सिंपल सा एक रिलेशन बताता हूं, ये बताओ ये फॉर्मूला किसका था, ये फॉर्मूला किसका था, मास फ्रैक्शन का था। मास फ्रैक्शन को अगर आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हो तो क्या आता है, मास परसेंटेज। मास फ्रैक्शन को आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हो तो क्या आता है, परसेंटेज। और अगर सर टेन की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या आ जाएगा, पीपीएम आ जाएगा। किसने बोला नहीं सर मुझे ना पीपीएम ऑफ ए वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में बताओ, तो सर वॉल्यूम ऑफ ए ले लो, वॉल्यूम ऑफ ए ले लो डिवाइड बाई टोटल वॉल्यूम ले लो, इंटू क्या कर दो, divide by total volume लिख लो और इंटू क्या कर दो, 10 की पावर 6। तो पीपीएम का मतलब ये होता है, पीपीएम का मतलब एक 10 लाख में आपका कितना अमाउंट है। अगर मास के रिस्पेक्ट में बात करें तो आपका 10 लाख ग्राम में से आपका कितना ग्राम है सर, 10 लाख वॉल्यूम में से आपका कितना वॉल्यूम है, इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, पीपीएम बोल देते हैं, पक्का। तो sir mass fraction, mole fraction, volume fraction, PPM, और इसी का जुड़वा भाई कौन सा आएगा, पार्ट्स पर बिलियन। बिलियन में अपने पास 1 बिलियन इज, 1 बिलियन इज 10 की पावर 9। तो सर यहाँ पे भी कुछ अलग नहीं करना, सर यहाँ पे पीपीबी ऑफ ए निकालना है तो PPB of A is nothing sir, given mass of A divide by total mass into क्या कर दो सर, 10 की पावर 9 कर दो। Sir PPB of, PPB of A निकालना है अगर वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में, तो volume of A divide by total volume into क्या करना शुरू कर दो, 10 की पावर 9 कर दो। तो ये क्या आ जाएगा, पार्ट्स पर बिलियन। तो टोटल 12 कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स हैं, 12 कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स हैं sir. Mass by volume, volume by volume, sir mass, uh, mass upon volume, ऐसे करके निकाल लो। टोटल 12 कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आएँगी और इनके बीच का इंटर रिलेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब जैसे मेरे पास पहली चीज रिलेशन बिटवीन, ध्यान से देखना और ये चीज ना एग्जाम हॉल तक लेके जाना है। Relation between strength and molarity, strength and molarity, strength and molarity. Sir strength और मोलारिटी के बीच में स्ट्रेंथ जो होती है that is nothing, molarity into molarity into molarity into molar mass of solute, molar mass of solute, molarity into molar mass of solute, molarity into molar mass of solute. Sir molarity into molar mass of solute. तो पहला फॉर्मूला आपस का इंटर रिलेशन देख लो। फिर किसने बोला सर और कोई रिलेशन? यस सर है ना सर अपने पास relation between, relation between, relation between molarity, relation between molarity, mass percentage of, mass percentage of solute and density, and density, इनके बीच में भी एक रिलेशन आता है and that is what, molarity is nothing, molarity is nothing, molarity is 10 times ten x D upon molar mass, molar, molar mass of solute. तो सर ये भी एक फॉर्मूला आता है जिसको आप यूज कर सकते हो, ये भी एक फॉर्मूला आता है जिसको आप यूज कर सकते हो। किसने बोला सर रिलेशन बिटवीन, ये बहुत ज़्यादा यूज होगा अपने इस चैप्टर में, relation between sir molality, molality and mole fraction, molality and mole fraction, इसके बीच में कोई रिलेशन बताओ तो याद रखना सर यहाँ पे मोलालिटी जो होती है small M, that is mole fraction of solute divided by mole fraction of solvent into sir thousand upon thousand upon molar mass of क्या आ जाएगा, सॉल्वेंट आ जाएगा। Thousand upon molar mass of क्या आ जाएगा, सॉल्वेंट आ जाएगा, पक्का। सर किसने बोला कि नहीं सर कुछ और रिलेशंस बताओ, कुछ और रिलेशंस बताओ, तो देखो अपने पास एक और relation, relation between, relation between.
मोलारिटी कैपिटल एम से, मोलालिटी स्मॉल एम से एंड डेंसिटी, इनके बीच का एक रिलेशन याद रखना। बस यही आपस के चार रिलेशंस आप एग्जाम हॉल में लेके जाना, यही आपस के चार रिलेशंस आप एग्जाम हॉल में लेके जाना कि sir small M is nothing thousand times capital M upon thousand times density minus molarity into molar mass of molarity into, sir ये क्या है, मोलारिटी है, कैपिटल एम मतलब मोलारिटी, और इसी को मैं लिख दूं मोलारिटी इनटू सर ये M of solute, molar mass of solute. तो सर ये फॉर्मूला भी आप अपने एग्जाम हॉल में लेके जाएंगे। ये चार रिलेशंस, चार लोगों के बीच का रिलेशंस आप लेके जाएंगे एग्जाम हॉल में, where D is density, where D is density. तो sir total inter convergence, inter relations के बारे में बात करें तो बारह टर्म्स हैं, उनके बीच का इंटर रिलेशंस ये होता है। किसने बोला सर? आप सिंपल सी चीज है, एक दो और रिलेशंस बता देता हूं। अगर मास फ्रैक्शन दिया हुआ है, मास फ्रैक्शन मतलब sir W A by W total दिया हुआ है, तो सर अब देखो इसको मास फ्रैक्शन को सर मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड कर दो तो क्या आ जाएगा, मास परसेंटेज आ जाएगा। मल्टीप्लाइड बाई टेन की पावर सिक्स कर दो तो क्या आ जाएगा, पीपीएम आ जाएगा। और मास फ्रैक्शन को सर मल्टीप्लाइड बाई टेन की पावर नाइन कर दो तो क्या आ जाएगा, पीपीबी आ जाएगा। तो सर तीनों टर्म्स ये ऐसे इंटर रिलेशंस देख लो आप। तो ये आपके पास कंसंट्रेशन टर्म्स हुए। जो पहला टॉपिक है कंसंट्रेशन टर्म्स वो इतना ही है। नॉर्मलिटी एनसीईआरटी के syllabus में नहीं है अभी के टाइम पे solutions में, इसलिए हम उसको नहीं पढ़ रहे, ठीक है ना, उसको हम लोग नहीं देख रहे। अब हम लोगों के लाइफ में सेकंड पार्ट आता है। सेकंड पार्ट क्या होता है, तो सर वो होता है Solubility. Solubility क्या है कि सर मैक्सिमम अमाउंट जो आप डिसॉल्व कर पाते हो। अब किसके अंदर कितना डिसॉल्व हो पाएगा, मेरे केस में एनसीईआरटी में तीन केसेस डिस्कस किए गए हैं, solid in liquid, gas in liquid और लिक्विड इन लिक्विड। तीन केसेस में Solubility की बात की जाती है। तो तीन केसेस में सर अगर Solubility की बात स्टार्ट करें तो मैं पहले सॉलिड इन लिक्विड में करता हूं। ये किसके किसके ऊपर डिपेंड करेगा, थोड़ा ध्यान से सुनना। सर ये पहले किस पे डिपेंड करेगा, इसमें सॉल्यूट कौन है, ये सॉल्यूट है, मैं ऐसे कर देता हूं। ये क्या है मेरा सॉल्यूट है, ये क्या है मेरा सॉल्यूट है, ये क्या है मेरा सॉल्वेंट है। तो सर यहां सॉल्यूट और सॉल्वेंट देखो किसके किसके ऊपर डिपेंड करेगा। सर ये क्या क्या डिपेंड करेगा, थोड़ा यहां फैक्टर्स देख लेते हैं। फैक्टर्स के बारे में बात करें तो पहले किस पे डिपेंड करेगा, नेचर ऑफ सॉल्यूट पे। सॉल्यूट कैसा है सर। दूसरी बात सॉल्वेंट कैसा है, क्यों? क्योंकि सर आपने एक चीज पढ़ी है नेचर ऑफ सॉल्यूट और सॉल्वेंट, हमने एक चीज पढ़ी है like dissolves like, like dissolves like. तो अगर एक टाइप के होंगे तब तो डिसॉल्व करेंगे, पोलर होगा तो पोलर में डिसॉल्व करेगा, नॉन पोलर होगा तो नॉन पोलर में डिसॉल्व करेगा, तो वो वाली कहानी। तो सर पहले दो फैक्टर्स तो बहुत सिंपल से हैं कि सर एक क्या है नेचर ऑफ सॉल्यूट, दूसरा क्या है नेचर ऑफ सॉल्वेंट। तीसरे के बारे में बात करें, टेम्परेचर के बारे में बात करें तो टेम्परेचर में क्या होता है, अगर एंडोथर्मिक है, अगर रिएक्शन एंडोथर्मिक है तब तो Solubility क्या होगी, टेम्परेचर इंक्रीज करने पे एंडोथर्मिक में। देखो आपको एक याद रखना है, एंडोथर्मिक में अगर टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो Solubility क्या होती है, इंक्रीज करती है। एंडोथर्मिक में Solubility क्या होती है, इंक्रीज करती है। मैंने आपको सिर्फ एक बोला रीजन कि सर एक्सोथर्मिक आप खुद से निकाल सकते हो। अगर एंडोथर्मिक में ये हो रहा है तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन में क्या हो जाएगा, एक बात बताओ, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में सर क्या हो जाएगा, इसका जस्ट अपोजिट ले सकते, इसका जस्ट अपोजिट ले सकते कि सर यहां टेम्परेचर बढ़ाओगे, यहां टेम्परेचर बढ़ाओगे, Solubility क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। Solubility क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो बेटा शॉर्ट नोट्स ना ऐसे बनाओ, किसी एक को पकड़ लो, मैं दोनों को याद रखूंगा तो हमेशा कंफ्यूज रहूंगा। एंडोथर्मिक को पकड़ लो कि चाय में क्या करते सर, चाय जितना खौलता रहेगा ना उसमें चीनी डालो, सॉलिड डालो उस लिक्विड में, चाय में सॉलिड के अंदर लिक्विड डाल के देखो, सॉरी मतलब चाय के अंदर सॉलिड डाल के देखो, चाय में जितना चीनी डालोगे ना हाई टेम्परेचर पे आराम से डिजोल्व हो जाता है, because वो प्रोसेस क्या है, एंडो। टेम्परेचर बढ़ाओगे Solubility क्या हो जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, पक्का। एक्सो में क्या होगा, कम हो जाएगा। सर यहां पे बात करें प्रेशर का, तो प्रेशर का कोई रोल नहीं होता, इनके चार ही फैक्टर्स है, नो इफेक्ट, प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होता। तो फैक्टर्स में बात करेंगे तो इनके चार फैक्टर्स हुए, कौन कौन से सर, सॉल्यूट का, सॉल्वेंट का नेचर। इनके लिए एक सिंपल सी बात लिखी, like dissolves like, like dissolves like, polar polar में डिसॉल्व होगा, नॉन पोलर नॉन पोलर में। टेम्परेचर में एंडो, टेम्परेचर बढ़ाने पे Solubility बढ़ जाएगी। सर अगला देखो, इसके बारे में बात करते हैं, गैस इन लिक्विड के बारे में बात करते हैं। गैस इन लिक्विड, सबसे पहली बात गैस लिक्विड में जाएगा नहीं, तो सबसे पहला कंडीशन जो इसके बारे में बात करते हैं, ये इसके लिए क्या है, सॉल्यूट है, ये इसके लिए क्या है, सॉल्यूट है, और ये इसके लिए क्या है, सॉल्वेंट है, यही है। तो सर पहला फैक्टर जिस पे ये डिपेंड करते हैं, फैक्टर के बाद फैक्टर्स के बारे में बात करें तो जिसके ऊपर सबसे पहले ये डिपेंड करेगा, पहला factor sir critical temperature of, critical temperature of gas. Gas का क्रिटिकल टेम्परेचर जितना हाई होगा, टीसी जितना हाई होगा, Solubility और ज्यादा क्या होगी, solubility of gas in liquid क्या होगी, हाई होगी। Solubility of gas in liquid क्या हो जाएगी, हाई हो जाएगी। क्योंकि क्रिटिकल टेम्परेचर जिसका जितना हाई, मतलब वो टेम्परेचर सर जिसपे लिक्विड में कन्वर्ट हो सकते हो, अगर वो टेम्परेचर आपका हाई है मतलब जल्दी लिक्विफाई होगे, जल्दी लिक्विफाई होगे तो आप जल्दी से जल्दी क्या हो जाओगे, डिसॉल्व हो जाओगे। तो गैस के ऊपर डिपेंड करती है। दूसरी चीज सर टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। क्यों? क्योंकि सर Solubility ऑफ, सर ध्यान से सुनना, solubility of gas in liquid, solubility of gas in liquid gas in liquid, अगर solubility of gas in liquid देखता हूं मैं तो solubility of gas in liquid is inversely proportional to temperature. Inversely proportional to क्या आएगा? टेम्परेचर। इसीलिए इसका एप्लीकेशन भी साथ साथ में लिख सकते हो आप, अगर आप पढ़ोगे तो वहां पे पता चल जाएगा। इन इसीलिए सर हमेशा कोल्ड ड्रिंक्स को या कार्बोनेटेड ड्रिंक्स को हम लोग हमेशा लो टेम्परेचर पर पीते हैं। कभी भी हम पेप्सी को, थम्सअप को ना डायरेक्ट हाई टेम्परेचर पर नहीं पी सकते सर, हम लोग हमेशा फ्रिज से निकाल के पीते हैं। अगर दुकान के बाहर रखा है हम डायरेक्ट नहीं पी सकते, because gas उतना ज़्यादा डिजोल्व नहीं होगा। जैसे जैसे टेम्परेचर कम होगा Solubility क्या होगी गैस की बढ़ती चली जाएगी। That's why there is a question कि सर जो, अ, एक्वेटिक स्पीसीज होती हैं they feel more comfortable in cold water as compare to hot water. Cold water में क्या होगा, ऑक्सीजन गैस पानी में ज्यादा डिसॉल्व होगी और इसीलिए एक्वेटिक स्पीसीज आराम से रहेंगी, आराम से बिंदास होकर रह रही होंगी। तीसरा फैक्टर जो यहाँ पे होता है वो होता है कौन सा, तो वो होता है प्रेशर का। और जहां प्रेशर आया यहीं पे एक लॉ आता है and that is known as Henry's law. अभी हम थोड़ी देर में करेंगे इसको Henry's law को, यहीं पे हम लोग देखेंगे Henry's law क्या है। पक्का Henry's law को अभी थोड़ी देर में देखते हैं, ठीक है, Henry's law को देखते हैं। दूसरी बात करते हैं लिक्विड इन लिक्विड को लेते हैं। अगर मैं अभी Henry's law को थोड़ा सा साइड करता हूं, मेरे पास तीन टाइप क्या है Henry's law, liquid in liquid. तो यहां पे क्या होता है कि सर लिक्विड में कौन सा टाइप का लिक्विड है, वोलाटाइल लिक्विड है या नॉन वोलाटाइल है, वोलाटाइल लिक्विड है या नॉन वोलाटाइल है, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। वोलाटाइल लिक्विड होगा तो अपने, अपना वेपर प्रेशर ज्यादा बनाएगा, वोलाटाइल जैसी जैसे पेट्रोल है जल्दी जल्दी वेपर्स बना लेगा। नॉन वोलाटाइल मतलब आराम आराम से या वेपर्स बनाएगा ही नहीं, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है, लिक्विड के नेचर पर डिपेंड करता है। और यहाँ पे एक लॉ आता है that is known as Raoult's law. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Raoult's law. पक्का। चलो अब सर मेरे पास यहाँ क्या है, Henry's law. आप ना शॉर्ट नोट्स अगर आप साथ में बना रहे हो तो यहाँ रुक जाओ, यहीं पे लिखना है आपको। यहाँ पे क्या आएगा, Henry's law. Henry's law क्या कहता है, Henry's law ध्यान से देखना अपने पास, ये किसके बारे में बात करता है कि solubility of, solubility of gas in liquid, solubility of gas in liquid is directly proportional to, directly proportional to partial pressure of gas, partial pressure of, partial pressure of gas. Sir partial pressure of gas के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो सर यहाँ पे मेरे पास pressure is directly proportional to mole fraction and pressure is nothing K H into chi आ जाता है, where P is partial pressure of gas, where P is partial pressure of gas, mole fraction, ये क्या हो गया मोल फ्रैक्शन। और एक सिंपल सी बात याद रख लेना अपने पास सर, एक बात जान जाओ, अगर के एच की वैल्यू बढ़ेगी, के एच की वैल्यू बढ़ती है तो Solubility क्या हो जाती है, कम हो जाती है। Solubility क्या हो जाती है, गैस इन लिक्विड की कम हो जाती है। Solubility of gas in liquid क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी।
सर केएच की वैल्यू बढ़ेगी तो solubility of gas and liquid क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। Henry's law में एक दो बातें और याद रखना। Henry's law में सर वही गैस लेते हैं जो क्या हो, एक तो इसकी लिमिटेशन याद रखना सर, लिमिटेशन क्या है इसकी, तो सर एक गैस प्लस लिक्विड आपस में रिएक्शन ना करे, मतलब इनकी आपस में रिएक्शन ना हो, गैस प्लस लिक्विड का आपस में रिएक्शन ना हो, गैस प्लस लिक्विड का आपस में रिएक्शन ना हो। दूसरा, टेम्परेचर बहुत ज्यादा लो ना हो जाए, वेरी लो ना हो जाए, टेम्परेचर वेरी लो ना हो जाए, क्योंकि अगर लो हुआ तो भी दिक्कत है। एंड तीसरा, प्रेशर बहुत ज़्यादा ना हो जाए, प्रेशर वेरी हाई ना हो जाए, प्रेशर वेरी हाई ना हो जाए, प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई ना हो। तीन लिमिटेशन है इनके पास। एक मिनट रुको यार, इसको मैं इधर लिख देता हूँ, ठीक है, इसको देख लो अपने पास, मैं बोल रहा हूँ प्रेशर देख लो अपने पास, मैं तीन लिमिटेशन बता रहा हूँ। तीन लिमिटेशन क्या है, Henry's law कहाँ कहाँ इनवैलिड हो जाएगा ये ध्यान रखना। लिमिटेशंस की बात करूंगा, अगर लिमिटेशंस ऑफ Henry's law की बात करूं तो लिमिटेशंस ऑफ Henry's law sir ये याद रखिएगा कि सर गैस प्लस लिक्विड ये रिएक्शन ना करे, गैस प्लस लिक्विड ये रिएक्शन ना करे, गैस प्लस लिक्विड रिएक्शन ना करे। दूसरा sir temperature, sir temperature very low ना हो जाए, बहुत ज़्यादा लो हो जाएगा, पता चला लिक्विड सर सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है। तीसरा कि सर प्रेशर क्या हो जाए, बहुत ज़्यादा हाई ना हो जाए, प्रेशर वेरी हाई ना हो जाए, ज़्यादा हाई हो गया तो भी क्या हो जाएगी, अपने लिए दिक्कत क्रिएट कर देगा। तो सर Henry's law में ये चीज़ें आएंगी, लिमिटेशन हो गई, Henry's law की चीज़ें हो गई। केएच बढ़ाएंगे, solubility of gas and liquid क्या होगा, कम हो जाएगा। किसने बोला सर प्रेशर और मोल फ्रैक्शन का ग्राफ खींच दो, प्रेशर और मोल फ्रैक्शन का ग्राफ खींचो, स्ट्रेट लाइन जाएगा। क्यों? क्योंकि सर Solubility बढ़ती है। सर एप्लीकेशन देखोगे, एप्लीकेशंस ऑफ Henry's law देखोगे तो एप्लीकेशंस ऑफ Henry's law आपको दो तीन एग्जांपल्स दिख जाएंगे आपकी लाइफ में। सर एक तो कोल्ड ड्रिंक के अंदर प्रेशर क्या होता है सर, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स क्या होते हैं, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स आपके सर किस टेम्परेचर पे carbonated drinks are packed at, कितने प्रेशर पे होंगे, packed at high pressure. Sir high pressure पे हम लोग पैक करते हैं। दूसरा सर हाई एल्टीट्यूड्स पे एक प्रॉब्लम आती है, हाई एल्टीट्यूड्स पे एक प्रॉब्लम आती है, वो क्या कहलाती है, तो सर हाई एल्टीट्यूड्स की प्रॉब्लम को बोलते हैं हम लोग एनॉक्सिया। और सर ये भी किसके कारण होता है, Henry's law के कारण। एंड थर्ड वन कि सर सी डाइवर्स को एक प्रॉब्लम आती है, जो समंदर में गोते लगाते हैं बहुत नीचे नीचे तक, उनको एक प्रॉब्लम आती है जिसका नाम रखते हैं हम लोग बेंड्स। बेंड्स को अवॉइड करने के लिए, to avoid bends, to avoid bends हम लोग क्या करते हैं, हीलियम गैस डाल देते हैं। Helium gas is used, helium gas is used in सिलेंडर्स। सिलेंडर में हीलियम गैस यूज कर देते हैं, हीलियम गैस, हीलियम, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। हीलियम का 11.2% कर देते हैं। याद रखिएगा हीलियम ही क्यों यूज किया, बिकॉज उसकी Solubility क्या होती है, कम होती है, लो Solubility होती है, low solubility of helium in blood, इसीलिए हम उसको यूज करते हैं। तो Henry's law क्या है, ये नाइट्रोजन का परसेंटेज अप्रॉक्सीमेटली 56 और बाकी रहा, रहा हुआ परसेंटेज क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन, पक्का। तो ये हमारे पास पूरा Henry's law है। Henry's law की लिमिटेशन याद रखो, Henry's law का ग्राफ याद रखो, Henry's law का एप्लीकेशन याद रखो, Henry's law का एप्लीकेशन याद रखो, Henry's law कैसे कैसे चीजें कर रहा है ये ध्यान रखो, पक्का। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं। गैस इन लिक्विड के लिए Henry's law आता है। फिर मुझसे किसने बोला कि सर लिक्विड इन लिक्विड के लिए तो आपने बात ही नहीं करी, लिक्विड इन लिक्विड को क्या बोला आपने, Raoult's law. तो कोई बात नहीं, Raoult's law की बात कर लेते हैं। Raoult's law क्या होता है, Raoult's law क्या होता है, तो ध्यान से सुनना अपने पास। जब दो लिक्विड्स को मिक्स करते हैं, मान लो मेरे पास ये दो लिक्विड्स है ए और बी, तो Raoult's law क्या कहता है कि सर ए और बी को अगर आप मिक्स करते हो तो इनके जो वेपर्स बनेंगे sir, vapour pressure of, vapour pressure of, vapour pressure of, vapour pressure of any component, vapour pressure of any component in solution is directly proportional to, is directly proportional to mole fraction of that gas या mole fraction of liquid in solution, mole fraction of that component in solution. ऐसा क्यों? क्योंकि सर उसका एक रीजन बताता हूं आपको, एक सिंपल सा रीजन बताता हूं। एक बात बताओ, खुद से सोचो, अगर यहां पे खाली प्योर ए होता, अगर खाली प्योर ए होता, ध्यान से सुनना अपने पास, खाली प्योर ए होता, प्योर ए होता, सिर्फ और सिर्फ ए होता, तो ए अगर होता, अगर सारी की सारी एनर्जी इसी को देता, मैं सारी की सारी एनर्जी इसी को दे रहा होता, मान लो 100 जूल देता, तो 100 जूल क्या करता, पूरा का पूरा ए को मिलता, और ए क्या करता, यहाँ पे अपने वेपर्स बनाता, ए क्या करता, अपने वेपर्स बना लेता, खूब सारे वेपर्स बनाता। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये जो वेपर्स बने इसको हम लोग बोलते हैं P A naught. Why sir, ये is what, vapour pressure of pure liquid, pure liquid A. अकेला ए था तो सारी की सारी एनर्जी किसको मिल रही थी, ए को। ए ने क्या किया, खूब सारा अपना वेपर बना लिया। लेकिन सर जैसे ही मैंने क्या किया इसके अंदर, अगर मैं बात करूं कि सर मैंने यहां 100 जूल्स दिए थे, 100 जूल्स दिए थे, सारी की सारी एनर्जी किसको मिल गई, ए को, तो ए ने खूब सारा वेपर प्रेशर बना लिया। अगर मैं सॉल्यूशन में मिक्स कर दूं, अगर मैं सॉल्यूशन में लेके चला जाऊं सर, यहां पे ना किसी का सॉल्यूशन बना दूं, ए प्लस बी कर देता हूं, तो सर अब यहाँ जो वेपर्स होंगे वो क्या होंगे, थोड़े कम हो जाएंगे। सर प्रेशर ऑफ ए अब की बार सर कम हो जाएगा, किससे, पी नॉट ए से। क्यों सर? क्योंकि सर अब की बार भी आप क्या कर रहे हो, सेम अमाउंट ऑफ हीट दे रहे हो। पहले अकेला था तो सारी हीट कौन लेके गया, ए, और ए ने क्या किया, सारा का सारा खुद का वेपर्स बनाया, तो उसको क्या बोलते हैं, P naught A. What is P A? P A is nothing, vapour pressure of A in, in solution, pressure pressure of A in solution. तो सर राउल्ट्स ने क्या बोला कि राउल्ट्स ने बोला सुनिए ना भाई साहब, सॉल्यूशन में आपका वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, कम, प्योर कंपोनेंट से कम हो जाएगा। तो कितना कम होगा, तो उसी के लिए उसने बोला कि pressure of A is nothing mole fraction of A directly proportional to A. So pressure of A is nothing P naught A into क्या लिख दीजिए, chi of A, where P A is what, pressure of A in the solution, P naught A is what, vapour pressure of pure liquid A, mole fraction of A, multiply कर दो। तो सिमिलरली अब देखो ना अपने पास, सिमिलरली अब दो लिक्विड्स हैं, दो लिक्विड्स हैं ए प्लस बी, तो sir, sir pressure of A is directly proportional to chi A, sir P A is nothing P naught A chi A, similarly sir chi A, और similarly P B is the directly proportional to chi B, P naught B B is nothing P naught B chi B हो जाएगा। और सर इन दोनों का ग्राफ खींचना शुरू करें, जिंदगी में पहली बार आपके पास क्लोज्ड ग्राफ आना शुरू होगा। एक साइड काई ए को रखते हैं जीरो, मोल फ्रैक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है वन, जहां काई ए वन हुआ वहां पे काई बी जीरो, और काई बी जहां वन हुआ, काई ए जहां वन हुआ वहां काई बी क्या हो जाएगा, ये देख लो अपने पास, काई बी क्या हो जाएगा zero. Sir pressure of A directly proportional to mole fraction of A, pressure of A का ग्राफ कैसा होगा, ये ग्राफ होगा P A is nothing P naught A chi A होगा। और किसने बोला सर ये ग्राफ किसका है, सर मैक्सिमम मोल फ्रैक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है वन, तो सर यहाँ <clears throat> यहाँ पे जो वैल्यू आएगी ये कितना हो जाएगा पी नॉट ए। इधर क्या है प्रेशर है, इधर क्या है प्रेशर है। किसने बोला सर एक काम करो, एक काम करो बी का ग्राफ खींचो, तो बी का ग्राफ कैसा होगा, ऐसा होगा, ये क्या हो जाएगा P B is nothing P naught B chi B हो जाएगा। बी की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी पी नॉट बी। और इन दोनों को अगर ज्वाइन कर देते हो आप, इन दोनों को अगर ज्वाइन कर दो तो यही किसका ग्राफ होगा पी टोटल का, यही किसका ग्राफ होगा पी टोटल का। सर ये ऊपर वाली लाइन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ऊपर वाली लाइन एटमॉस्फेरिक प्रेशर को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो सर देख लो Raoult's law क्या बोलता है, sir according to Raoult's law, according to Raoult's law sir pressure जो होता है वो क्या होता है, P A directly proportional to chi A, P naught A into chi A, P B into P naught B into chi B. Sir ऐसा कर लीजिए पक्का। अब मुझे किसने बोला सर पी टोटल बताइए, तो पी टोटल क्या होगा P A plus P B, या फिर मैं लिखना चाहूं P naught A chi A plus P naught B chi B. फिर किसने बोला सर इसको ना एक के टर्म्स में लिखना हो तो, तो सर कुछ नहीं, यहाँ काई ए लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या कर दो काई बी लिख दो, काई बी लिख दो, और यहाँ पे P naught B minus P naught A values put कर करके देख लो। पी नॉट बी लिखा है, यहाँ पे काई ए लिख दो, और यहाँ P naught A minus P naught B कर दो। तो सर आप ऐसे भी निकाल सकते टोटल प्रेशर पक्का। किसने बोला सर एक बात बताओ, जब ये लिक्विड होगा, जब ये लिक्विड होगा ए प्लस बी, तो सर यहां पे ना कंपोजिशन अलग होगी, लिक्विड की कंपोजिशन अलग होगी। अगर कोई वेपर फेज में बोलता है, अगर कोई वेपर फेज में बोलता है तो in vapour phase, in vapour phase composition क्या होगी, इन वेपर फेज Composition will be, composition क्या होगी, कंपोजिशन आर, सर याद रखिएगा sir Y A mole fraction of A in vapour phase, mole fraction of A in vapour phase, mole fraction of A in vapour phase, sir ये क्या हो जाएगा, mole fraction in vapour phase ये क्या हो जाएगा sir, P A upon P A upon P total. Sir Y B निकालना है, mole fraction of B in vapour phase, तो ये क्या हो जाएगा, पी बी अपॉन क्या आ जाएगा, पी टोटल। तो सर ये देख लो वेपर फेज की कंपोजिशन कैसे निकालेंगे, ऐसे निकालेंगे। Raoult's law का ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा। ये ऊपर वाली लाइन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, पी टोटल का, ये अपने पास देख लीजिए पक्का। तो ये Raoult's law हो गया। अब यहाँ पे एक चीज आती है, Raoult's law के तो फॉर्मूलाज आगे न्यूमेरिकल्स आ जाते हैं। उसके बाद आता है कि सर जो Raoult's law को फॉलो करता है, जैसे गैस दो टाइप की थी, Ideal और रियल, वैसे ही Raoult's law को जो फॉलो करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Ideal गैस, Ideal solution और Non Ideal solution. Ideal solution क्या है, तो सर अगर मैं सही से बनाऊं तो Ideal solution क्या है, जो फॉलो करता है, या एक बार काम करता हूं, अगर मैं ऐसे बना दूं Ideal solution और Non Ideal को, इधर मैं Ideal लिख देता हूं और इधर मैं Non Ideal लिख देता हूं। बेटा आप साथ साथ में शॉर्ट नोट्स बना सकते हो या फिर इसी नोट्स का प्रिंट आउट लेके रख सकते हो। Ideal में देखो तो क्या हो रहा होगा सर, यहाँ पे P A is P naught A into chi A, मतलब ये किसको फॉलो करता है, ओबेज Raoult's law. ये किसको ओबे करता है, Raoult's law को। ये किसको ओबे करता है, Raoult's law को। ये क्या करता है, do not obey Raoult's law, Raoult's law को ओबे नहीं करेगा over the entire range of concentration, over the entire range of concentration, शुरू से लेके लास्ट तक ये ओबे नहीं करेगा। कॉम्पोजिशन के शुरू से लेके लास्ट तक ये ओबे नहीं करता है, ये शुरू से लेके लास्ट तक करता है। Obeys Raoult's law, ideal solution. Sir यहाँ PB is nothing, P naught B into chi B, और sir what is P total, तो P total is sir P naught A chi A plus P naught B chi B. Sir ये Ideal कंडीशन है, लेकिन रियल में यहां देखेंगे, बात करेंगे तो सर यहां क्या होगा, P A is not equals to P naught A chi A, P B is not equals to P naught B chi B, ये इसके इक्वल नहीं होगा। सर पी टोटल के बारे में बात करेंगे तो ये भी क्या होगा, not equals to P naught A chi A plus P naught B chi B. तो जो Raoult's law को फॉलो नहीं करता है उसी को क्या बोलते हैं, Non Ideal solution. उसी को क्या बोल देते हैं, Non Ideal solution. सर याद करो इसका ग्राफ कैसा था, इसका ग्राफ कैसा बनाया था हम लोगों ने, इसका ग्राफ यही बनाया था कि सर यहाँ मोल फ्रैक्शन ये जीरो, यहाँ मोल फ्रैक्शन वन, यहाँ पे मोल फ्रैक्शन बी का सर वन, यहाँ मोल फ्रैक्शन बी का क्या हो जाएगा जीरो। सर ये स्ट्रेट लाइन फॉलो कर रहा था, ये पी नॉट ए था, ये पी नॉट बी था, ये क्या हो गया पी टोटल हो गया। ये किसका है, Ideal solution का ग्राफ है। लेकिन अगर इसी को Non Ideal Solution में जाओगे तो सर ये किसी को ओबे नहीं करते, मतलब ये क्या होगा, ग्राफ इनका स्ट्रेट लाइन होगा ही नहीं, कुछ ना कुछ फ्लक्चुएशन आएगी, कुछ ना कुछ इनके पास क्या आएगी, फ्लक्चुएशन आएगी। और इसीलिए सर Ideal Solution को देखोगे ध्यान से तो ये क्या बोलते हैं, Ideal Solution ये था P not A, Ideal Solution में स्ट्रेट लाइन था, ये क्या था पी नॉट बी, और ये क्या था अपने पास पी टोटल, ये क्या था पी टोटल। सर ये ग्राफ क्या होगा, या तो ऊपर से जाएगा या फिर नीचे से जा रहा होगा, या तो वो ऊपर से चला जाएगा या फिर नीचे से चला जाएगा, सारे ग्राफ्स क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। तो इसको क्या बोलेंगे, Ideal. ये क्या है, Non Ideal. Ideal Solution क्या है, Ideal Solution कब बनता है, जब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स में कोई चेंज नहीं आता, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स सॉल्यूट और सॉल्वेंट का मिक्स करने के बाद कोई चेंज नहीं आ रहा। Almost intermolecular force of A A is almost equals to B B is almost equals to A B, तो ये इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स का चेंज जीरो हो जाए। यहां पे देखोगे तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज जो होंगे वो अलग-अलग होंगे, ए ए का, बी बी का और ए बी का अलग-अलग आएगा, अलग-अलग आ रहा होगा। ए ए का intermolecular force that is not equals to B B और बी बी का not equals to A B. तो ये चीजें आनी शुरू होंगी, ठीक है। यहाँ इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स सेम है इसलिए अपने को टेंशन नहीं, ये Ideal कहलाएगा वो Non Ideal कहलाएगा। सर सॉल्यूशन में देखो ना अपने पास, यहाँ ग्राफ में इसको ओबे नहीं करेगा। अब जहां बॉन्ड अलग-अलग टाइप के हुए वही मेरा क्या हो जाएगा, अगर मैं उसी चार्ट को आगे कर दूं तो ये क्या है, Ideal था, और उसी चार्ट में अगर इधर देखूं तो ये क्या था, Non Ideal था, ये क्या था, Non Ideal था। सर Ideal में बात करें तो इसके एग्जाम्पल्स क्या हो जाएंगे, सर इसके एग्जाम्पल्स सिमिलर टाइप के लोग, मतलब क्या हो जाएगा सर, हेक्सेन, इसको क्या लिख दो, बेंजीन प्लस टॉलविन लिख दो, सिमिलर टाइप के लोग मिल गए तो उसको क्या बोलेंगे, Ideal. कोई बॉन्ड में चेंज ही नहीं है, मिलने के बाद, दोस्ती दिखाने के बाद कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। हेक्सेन और प्लस हेप्टेन ले लो, हेक्सेन प्लस क्या ले लो, हेप्टेन ले लो, तो सर ये क्या हो जाएंगे अपने पास, सेम चीज। सर अपने पास C two H five C L, C two H five C L और C two H five B R, इन सब में क्या है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या है, सेम है, तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। इसके एग्जांपल्स देखोगे तो इसके एग्जांपल्स देखोगे तो यहाँ पे कुछ ना कुछ तो अलग अलग आएगा। Water plus H N O three ले लो, बॉन्ड कुछ अलग बन जाएगा। यहाँ पे वाटर प्लस अल्कोहल ले लो, अगर अपने पास वाटर प्लस अल्कोहल ले लो, बॉन्ड कुछ और आएगा। सर यहाँ पे acetone plus C O C H three plus, sir यहाँ पे आ, क्या ले लेते हैं, अगर मैं बोलूँ तो ये C H C L three ले लेते तो अलग आएगा। तो ये सब देखो एग्जांपल्स Ideal के, Non Ideal के। Ideal में क्या है कि सर सब कुछ अपने पास, ये देख लो, ये इक्वल है, वहां क्या है, ग्रेटर देन है, इसका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स चेंज है, इसका ग्राफ अलग आएगा, उसका ग्राफ अलग आएगा। तो ये बेसिक चेंजेस आ गए Ideal और Non Ideal में। अब मुझे ये पता चल गया कि Ideal में ये, अच्छा एक बात बताओ, Ideal के बारे में बात करें तो अगर मैं फिफ्थ एग्जांपल या फोर्थ पॉइंट लिखूं तो इसमें क्या होगा, जब मिक्सिंग करते हो तो सर बॉन्ड इंथैल्पी क्या है, सेम है, तो मिक्सिंग करने पे क्या होता है सर, मिक्सिंग करने पे ना इंथैल्पी में चेंज आएगा ना वॉल्यूम में चेंज आएगा। सर यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इंथैल्पी भी चेंज होगी और वॉल्यूम भी चेंज होगी, या तो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा या फिर क्या बन जाने वाला है, वीक बॉन्ड बनने वाला है। सर एक कॉमन पॉइंट याद रखिएगा कि किसी भी टाइप का इंट्रॉप, किसी भी टाइप का सॉल्यूशन बनाए, डेल्टा एस मिक्सचर हमेशा ग्रेटर देन जीरो होगा और delta H mixture less than zero होगा। ये कॉमन पॉइंट है। डेल्टा एस मिक्सचर एंट्रोपी हमेशा सॉल्यूशन में बढ़ती है और गिब्स एनर्जी हमेशा सॉल्यूशन में क्या होती है, कम होती है। तो गिब्स एनर्जी हमेशा कम हो रही होगी। तो ये छोटे छोटे चीजें, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जिनको Ideal और Non Ideal solution में आप देख सकते हो, Ideal और Non Ideal solution में आप देख सकते हो। फिर किसने बोला सर Ideal है Non Ideal है, तो Non Ideal भी दो टाइप का, Non Ideal भी दो टाइप का, Non Ideal solution भी दो टाइप का। Non Ideal solution को देखोगे तो भी दो टाइप के आ रहे होंगे। क्या हो रहा होगा Non Ideal solution दो टाइप में क्या आ रहा होगा, तो एक को हम लोग बोलते हैं पॉजिटिव डेविएशन, एक को हम लोग बोलते हैं पॉजिटिव डेविएशन और एक को बोलते हैं हम लोग नेगेटिव डेविएशन। पॉजिटिव डेविएशन और एक को हम लोग क्या बोल देते हैं, नेगेटिव डेविएशन। पॉजिटिव डेविएशन क्या होगा, तो सर जिसमें क्या हो जाए सर पीए की value greater than P naught A का ये आ जाए। सर जिसमें क्या हो जाए पीवी की value greater than P naught B का बी आ जाए। P total, P total greater than P naught A chi A plus P naught B chi B. मतलब जितना आप एक्सपेरिमेंटली सोच रहे थे ना उस ग्राफ में, जितना आप एक्सपेरिमेंटली सोच रहे थे, जैसे मान लो मैं पहले Ideal कंडीशन ऐसे लेके चल रहा था, पहले मैं Ideal कंडीशन ऐसे लेके चल रहा था कि सर ये ऐसा ग्राफ जा रहा होगा, जो भी आप कंडीशन लेके चल रहे थे उससे क्या हो जाए पॉजिटिव वैल्यूज आ जाए, उससे क्या हो जाए पॉजिटिव वैल्यूज, ज़्यादा ही वैल्यूज आए, मतलब जितना भी होगा सर वो हमेशा क्या होगा पॉजिटिव वैल्यू। मतलब यहाँ पे काई ए अगर जीरो है, काई ए वन है, तो सर काई बी की वैल्यू क्या होगी यहाँ वन, काई बी की वैल्यू यहाँ क्या होगी जीरो। सर देख लो ये क्या हो गया पी ए का ग्राफ, ये क्या हो गया पी बी का ग्राफ, और ये क्या हो जाएगा पी टोटल का ग्राफ। पक्का। तो सर जो चाहोगे उससे ज्यादा ही मिलेगा। सर यहाँ पे डेल्टा एच मिक्सिंग, एक delta H mixing greater than zero आएगा, delta V mixing sir greater than zero आ जाएगा। यहाँ पे देखोगे तो सर यहाँ पे निगेटिव का मतलब क्या हो गया सर, सब कुछ क्या आ जाएगा कम आ जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा सब कुछ क्या आ जाएगा जो Ideal कंडीशन है उससे कम आ जाएगा। पी टोटल की वैल्यू भी क्या हो जाएगी कम हो जाएगी। P naught A chi A plus P naught B chi B, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी कम हो जाएगी। तो बस।
यहां देखोगे तो सर यहां पे क्या हो रहा होता है, अगर यहां ग्राफ बनाओगे तो सर जो आप सोच रहे थे, जितना आप Ideal कंडीशन में सोच रहे थे उससे क्या होगा, ज्यादा होगा या कम होगा? ग्राफ किधर की तरफ प्लॉट होगा, नीचे की तरफ प्लॉट होगा। ग्राफ किधर की तरफ प्लॉट होगा, नीचे की तरफ प्लॉट होगा। सर पीए का ग्राफ ये हो जाएगा, पीबी का ग्राफ ये हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, पी टोटल का ग्राफ, यही होगा शायद। सर यहाँ ऊपर हो गया, यहाँ क्या हो जाएगा, नीचे। सर यहाँ पे आपको ये ऊपर हो गया और ये क्या हो जाएगा, नीचे। तो बस यही डिफरेंस याद रखिए सर, यहाँ डिफरेंसेस याद रखिए और आगे बढ़ते चलिए। सर याद रखिए यहाँ पे delta H mixture, delta H mixture क्या होगा, less than zero, delta V mixture less than zero, क्योंकि निगेटिव डेविएशन है। सर यहां पे ऐसा क्यों आया, because intermolecular force का ऑर्डर देखेंगे तो सर यहां पे क्या होगा, सर अगर रिएक्शन ये लेते हैं ए और बी बी वाला, तो यहां पे उनका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स किससे ज्यादा हो गया, ए बी से। मतलब सॉल्यूशन से पहले अगर आपका बॉन्ड ज्यादा स्ट्रांग है तो आप हमेशा कौन सा बनाते हो, पॉजिटिव डेविएशन, क्योंकि सॉल्यूशन में गए आपका बॉन्ड वीक हो गया, आप ज्यादा से ज्यादा वेपर्स बनाओगे, तो इसलिए कौन सा डेविएशन होगा, पॉजिटिव डेविएशन। अगर मैं बात करूं इसकी, तो इसके इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स के ऑर्डर की बात करूं तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स का ऑर्डर क्या हो जाएगा सर, इसका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स का ऑर्डर ए और बी बी, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, ए बी से कम आ जाएगी। मतलब जिसका बॉन्डिंग बन गया, मतलब जो पहले अकेला था, जैसे ही सॉल्यूशन में डाला जिसका बॉन्ड स्ट्रांग बन गया वो कौन सा डेविएशन शो करेगा, नेगेटिव। और जिसका बॉन्ड वीक बनेगा वो कौन सा डेविएशन शो करेगा, पॉजिटिव डेविएशन। वो कौन सा डेविएशन शो करेगा, पॉजिटिव डेविएशन। पॉजिटिव डेविएशन और नेगेटिव डेविएशन को ध्यान से देख लो कि सर वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस कहां कहां पे आ रहे होंगे। इसके एग्जाम्पल्स देखोगे, इसके एग्जाम्पल्स अगर देखें तो इसके एग्जाम्पल्स देखोगे तो जहां पे जैसे पानी प्लस अल्कोहल डाल दो, वाटर प्लस अल्कोहल डाल दो, तो ये क्या है सर, वाटर और अल्कोहल पॉजिटिव डेविएशन होगा। इसके एग्जांपल्स देखोगे तो सर पानी प्लस एसिड डाल दो, ये क्या हो जाएगा अपने पास, पानी प्लस एसिड नेगेटिव डेविएशन हो जाएगी। सर आपके पास जो मेजर एग्जांपल है, जैसे यहाँ पे सर जहां इंटरमॉलिक्यूलर कुछ बॉन्ड बन गए, जहां इंटरमॉलिक्यूलर कुछ बॉन्ड बन गए, वो कौन से डेविएशन के एग्जाम्पल हो गए सर, ये वाले नेगेटिव डेविएशन के। जहां बॉन्ड वीक बन गए, जहां बॉन्ड वीक बन गए, जैसे अब सर कोई ये बोल दे C two H five O H और प्लस मैं यहां सर सी सी एल फोर डाल दूं, तो ये क्या हो गया, बॉन्ड वीक बनेगा, क्योंकि सर ये पहले हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, यहां कोई बॉन्डिंग नहीं, डालोगे क्या हो गया, वीक बन जाएगा। इसीलिए ये कौन सा डेविएशन है, पॉजिटिव। ये कौन सा है, नेगेटिव। जिसमें बॉन्ड स्ट्रांग बनता है उसको कौन सा डेविएशन बोलते हैं, नेगेटिव डेविएशन। पक्का। अच्छा एक बात बताओ, यहीं से एक नया कॉन्सेप्ट आता है Azeotropes का। Azeotropes कौन से होते हैं, जिनका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, फ्लक्चुएट करता है। क्यों फ्लक्चुएट करता है, because वो दो टाइप के होते हैं। Azeotropes देखो अपने पास, Azeotropes इनको बोलते हैं, Azeotropes किसको बोलते हैं, कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट मिक्सचर्स को, कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट मिक्सचर्स को, बॉइलिंग पॉइंट मिक्सचर्स को हम लोग क्या बोल देते हैं, azeotropes. Constant boiling point mixtures को क्या बोलते हैं, Azeotropes. दूसरी बात कि सर इनका जो कंपोजिशन होता है, इनका जो कंपोजिशन होता है लिक्विड और लिक्विड एंड वेपर फेज में वो सेम होता है। लिक्विड एंड वेपर फेज ये दोनों जगह कंपोजिशन क्या रखते हैं, अपने सेम रखते हैं। वेपर फेज आर क्या रहेगा इनका, सेम रहेगा। मतलब इनका जो मोल फ्रैक्शन है chi A that is equals to Y A, chi B is nothing Y B. तो सर इनका मोल फ्रैक्शन भी क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो Azeotropes ये है। Azeotropes दो टाइप के होते हैं, मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट Azeotropes और minimum boiling point azeotropes. Boiling point बोलते किसको हैं, जब आपका प्रेशर किसके, किसको अचीव कर ले, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को। जब आपका प्रेशर किसको अचीव कर ले, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को। तो सर एक बात बताओ, Ideal कंडीशन में यहां थे, पॉजिटिव डेविएशन में तुम्हारा वेपर प्रेशर क्या हो गया, पहले से ज्यादा। तो जो पॉजिटिव डेविएशन वाले हैं वो क्या करते हैं, उनका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है सर, पॉजिटिव डेविएशन वाले, पॉजिटिव डेविएशन जो होता है, positive deviation from Raoult's law, from Raoult's law, ये क्या शो करते हैं, Raoult's law. ये लोग क्या शो करते हैं सर, पॉजिटिव डेविएशन वाले क्या शो करते हैं, मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट। क्यों? क्योंकि सर इनका वेपर प्रेशर पहले से ही ज्यादा है तो बॉइलिंग पॉइंट पहुंचने में बहुत टाइम लगेगा नहीं। निगेटिव डेविएशन में क्या होता है कि सर पहले से वेपर प्रेशर नीचे चला गया तो इस केस में क्या आ जाता है, मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट। और इनके लिए हम लोग क्या लिखते हैं कि सर ये कुछ नहीं, निगेटिव डेविएशन वाले हैं, निगेटिव डेविएशन फ्रॉम किस में आ गए, Raoult's law से। तो सर इसको हम लोग बोल देते हैं। आप बस बेसिक चीज याद रखना कि नेगेटिव डेविएशन और पॉजिटिव डेविएशन, सर जो पढ़ा है उसी को बस यूज कर ले रहे हैं, उसी को क्या बोलेंगे, Azeotropes. इसी को क्या बोल देंगे हम लोग, Azeotropes. तो ये मेरे पास Azeotropes. ये सॉल्यूशन का सेकंड पार्ट खत्म होता है। सर कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स हो गए, Solubility हो गई, gas in liquid, solid in liquid and liquid in liquid, Raoult's law हो गए। यहीं पे कुछ कुछ चीजें और आ जाती हैं कि sir Raoult's law is a special case of Henry's law, Raoult's law is a special case of Henry's law. Sir Raoult's law special case of Henry's law कैसे होता है सर, ये चीज याद रखिएगा। जब सामने वाला Henry's law क्या बोलता है, pressure of A is nothing K H into chi of A. Sir Raoult's law क्या बोलता है, pressure of A is nothing P naught A chi of A. Sir जब दोनों के दोनों, जब P naught A is equals to K H हो जाए, जब ये दोनों इक्वल हो जाए, उस कंडीशन में क्या बोलते हैं हम लोग कि Raoult's law is a special case of Henry's law. When the liquid is so volatile, when the liquid is so volatile, इतना ज्यादा वोलाटाइल हो जाए लिक्विड कि वो किस तरह बिहेव करे, that it behaves as gas. ये किसकी तरह बिहेव करना शुरू करे, गैस की तरह बिहेव करना शुरू कर दे, that it behaves as gas. इतना ज्यादा वोलाटाइल हो कि सर ये किसके लिए होता है, लिक्विड इन लिक्विड के लिए होता है ना सर, ये किसके लिए होता है, लिक्विड इन लिक्विड के लिए होता है। Henry's law किसके लिए था, गैस इन लिक्विड के लिए था। तो सर लिक्विड इतना ज्यादा वोलाटाइल हो जाए, ये लिक्विड इतना ज्यादा वोलाटाइल हो जाए, किसकी तरह बिहेव करना शुरू कर दे, गैस की तरह। तो इसी को क्या बोलेंगे अपने पास, इसी को हम लोग बोलते हैं कि Raoult's law is a special case of Henry's law, Raoult's law is a special case of Henry's law. तो ये Azeotropes हो गए। अब यहां पे मेरा थर्ड पार्ट आता है, और यहां से अब पार्ट बहुत आसान से हो जाते हैं। थर्ड पार्ट क्या है? Colligative Properties, Concentration टर्म्स वो अपने पास, और फिर Solubility। उसके बाद थर्ड पार्ट क्या आता है? Colligative Properties. ये वो प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्यूशन है, ये वो प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्यूशन है जो किस पे डिपेंड करती हैं? प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्यूशन, या सीधा मैं लिख दूं it depends only on, it depends only on, सिर्फ और सिर्फ किसके ऊपर? Only on number of solute particles. सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड करेगी? सिर्फ और सिर्फ नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स पे। कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि सर नेचर क्या है, कैसा है, रिएक्शन कैसा कर रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड करेगा? नंबर पे। और मेरे पास चार टाइप की Colligative Properties आती हैं, फोर टाइप्स की Colligative Properties आएंगी, फोर टाइप्स की Colligative Properties आएंगी, और चारों टाइप की Colligative Properties को हम देखें ध्यान से तो क्या होने वाला है। चार टाइप की Colligative Properties को ध्यान से देखें तो पहला जो आता है, याद रखना, पहला जो आता है इसको हम बोलते हैं relative lowering of vapour pressure, relative lowering of vapour pressure, relative lowering of vapour pressure. और इसको अब इतना बड़ा नहीं लिख के हम लोग क्या लिखेंगे, आर एल वी पी लिख देंगे। सर याद रखना, vapour pressure is not the colligative property, relative lowering of vapour pressure is a colligative property. Sir second one that is called elevation in boiling point, elevation in boiling point, elevation in boiling point. Sir ये क्या हो जाएगा, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे डेल्टा टीवी से। Again boiling point is not a colligative property, उसके अंदर जो एलिवेशन आ रहा है, इंक्रीज हो रहा है, उसको बोलेंगे। And third one sir depression in freezing point, depression in freezing point, depression in freezing point, sir ये क्या हो जाएगा, depression in freezing point, delta T F आ जाएगा। And the fourth one that is known as osmotic pressure, that is known as osmotic pressure. Osmotic pressure को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं पाई से। ये तीन एब्सोल्यूट टर्म्स नहीं है, ये तीन क्या है, रिलेटिव टर्म्स हैं, मतलब चेंज मेजर किया जा रहा है। यहाँ रिलेटिव लोअरिंग, यहाँ एलिवेशन, यहाँ डिप्रेशन। एब्सोल्यूट टर्म कौन सा है, ऑस्मोटिक प्रेशर। तो इसको हम लोग सबसे ज्यादा भाव देते हैं, इसको हम लोग सबसे ज्यादा यूज करते हैं, किसके लिए, कैलकुलेशंस के लिए। पक्का सर, हमें जब भी ऑस्मोटिक Colligative Properties में सबसे ज्यादा किसी को भाव दिया जाएगा वो ऑस्मोटिक प्रेशर वाला होगा। बाकी ये तीन भी अच्छे हैं, इनमें से पहला देखते हैं हम लोग। अब मैं बार-बार इस तरह से ना लिख के मैं ऐसे लिख देता हूं, relative lowering of vapour pressure. Relative lowering of vapour pressure colligative property है, और relative lowering of vapour pressure क्या होता है, P one naught minus P one upon P one naught is nothing, mole fraction of solute, and that will be N two plus N one, N one plus N two. This is what relative lowering, या इसी को हम लोग लिखते हैं delta P upon P one naught is chi two, यही होगा।
अब सर यहाँ ये क्या है, ये सब चीजें देख लो। What is P one naught, तो sir vapour pressure of pure solvent, ये क्या होगा, vapour pressure of pure solvent. और sir what is P one, तो sir vapour pressure of solution बोल दो, वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन बोल दो, पक्का। इसमें एक कंडीशन है, इसका एक स्पेशल केस है। स्पेशल केस मतलब कि सर इसके फॉर्मूले में थोड़ा मॉडिफिकेशन होता है, delta P upon P one naught या फिर P one naught minus P one upon P one naught is nothing N two by N one. आप ये भी लिख सकते हैं, लेकिन उसकी तीन कंडीशंस हैं। कंडीशंस याद रखिएगा, किस कंडीशन में आप ये फॉर्मूला लिखेंगे ये याद रखिएगा। जब चेंज इन प्रेशर बहुत कम हो जाए, जब चेंज इन प्रेशर क्या हो जाए, बहुत कम हो जाए, तब लिख सकते हो। या फिर sir number of moles of solute बहुत कम हो जाए, किससे, एन वन से। और तीसरी चीज कि सर यहां पे मैं और क्या करूं, तो सर काई टू मोल फ्रैक्शन की वैल्यू बहुत कम हो जाए काई वन से, तो भी मैं यूज कर सकता हूं। तो sir relative lowering of vapour pressure क्या है, sir relative lowering of vapour pressure delta P upon chi two, बस वैल्यूज पुट कर दो। अब यहां पे दो चीजें और आती हैं सर, दो हम लोग यहाँ पे दो चीजों को एक साथ कंपेयर करेंगे, दो Colligative Properties को एक साथ पढ़ेंगे। कौन कौन सी, ये दोनों जुड़वा भाई हैं। Elevation in boiling point, elevation in boiling point, elevation in boiling point, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेल्टा टीबी बोलते हैं। ये अपने पास depression in freezing point, depression in freezing point, depression in freezing point को हम लोग क्या बोल देते हैं कि सर डेल्टा टीएफ बोल देते हैं, डेल्टा टीएफ बोल देते हैं, ठीक है, डेल्टा टीएफ बोल देते हैं। तो sir elevation in boiling point और डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट देख लो अपने पास। सर ये दोनों के दोनों, दोनों के दोनों पैरेलली इसलिए पढ़ाया because molality पे डिपेंड करता है। ये भी किस पे डिपेंड करता है, मोलालिटी पे। सर डेल्टा टीबी का फॉर्मूला होता है केबी इंटू सर एम, मोलालिटी के डायरेक्टली। यहाँ पे डेल्टा टीएफ का फॉर्मूला जो होता है वो भी क्या हो जाता है, delta TF is directly proportional to molality, और ये भी क्या हो जाता है, delta TF is K F into M. Sir where K F is, where K F and K B is called, इसको हम लोग बोलते हैं boiling point elevation constant, boiling point elevation constant, boiling point elevation constant, या फिर इसी को हम लोग बोल देते हैं ebullioscopic constant, ebullioscopic constant. Sir formula put कीजिए, आंसर निकाल दीजिए। ये हमेशा एलिवेशन की बात कर रहा है। यहां पे क्या है सर, इसको हम लोग बोलते हैं depression in freezing point, depression freezing point, depression constant. इसको हम लोग बोलते हैं फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कांस्टेंट। ये क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कांस्टेंट है। और इसके केस में इसी को हम लोग बोल देते हैं क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट भी बोल देते हैं। इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट भी बोल देते हैं। पक्का सर ये दोनों फॉर्मूला सिमिलर हैं। इवन इनका ग्राफ देखोगे तो सर बॉइलिंग पॉइंट का ग्राफ देखना अपने पास, ये मान लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर का ग्राफ है, पी एटीएम का ग्राफ है। सर अगर मैं बात करूंगा यहां पे तो देखो बॉइलिंग पॉइंट कैसे बढ़ेगा। अगर सर प्योर सॉल्वेंट होगा, प्योर सॉल्वेंट होगा तो सर इसका प्रेशर, इसका प्रेशर, सर इसका प्रेशर और इसका टेम्परेचर देखना, ग्राफ देख लो। प्योर सॉल्वेंट होगा तो सर जिस पॉइंट पे प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर किसके इक्वल होता है, जिस पॉइंट पे सर किसके इक्वल हो जाए एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, उसी को क्या बोलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट। और सर अगर सॉल्यूशन लूंगा तो सॉल्यूशन पे क्या होगा, यहां पे जाके हिट करेगा और सॉल्यूशन में सॉल्यूशन का देखोगे तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जा रहा है सर, टीबी डैश हो जा रहा है। इसी गैप को हम लोग निकालते हैं डेल्टा टीबी करके, डेल्टा टीबी करते हैं। सर न्यू बॉइलिंग पॉइंट जो होगा, अगर आपको बोला जाए, ये जानबूझ के मैं लिख रहा हूं क्योंकि बहुत सारे लोग क्वेश्चन करते हैं, ओल्ड बॉइलिंग पॉइंट और प्लस क्या कर देना, डेल्टा टीबी कर देना, because यहां इंक्रीज हो रहा है बॉइलिंग पॉइंट आपका क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। इस केस में देखोगे तो फ्रीजिंग पॉइंट में तो सर यहां पे ना ये सॉलिड की लाइन बनी हुई है, सर यहां पे प्योर सॉल्वेंट आएगा, प्योर सॉल्वेंट आएगा, प्योर सॉल्वेंट आएगा तो सर इसका फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, ये होगा, इसका फ्रीजिंग पॉइंट ये होगा। सर ये टेम्परेचर वर्सेस प्रेशर का ग्राफ बना रहा हूं, देखना अपने पास, ये ग्राफ याद रखिएगा क्योंकि एनसीईआरटी में भी है और एग्जाम में कभी भी आ सकता है। तो सर देख लो अपने पास, ये अगर टीएफ डैश हो गया तो इन दोनों के बीच का गैप को क्या बोलते हैं, डेल्टा टीएफ बोल देते हैं। डेल्टा क्या बोल देते हैं, टीएफ बोल देते हैं। तो ये फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन है, ये बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन है। अगर आपको कोई बोले कि न्यू फ्रीजिंग पॉइंट बताइए तो सर याद रखना यहां मैं ऐड करूंगा, यहां मैं क्या करूंगा, ऐड करूंगा, और इस वाले केस में क्या करने वाला हूं, इस वाले केस में क्या करने वाला हूं, माइनस करने वाला हूं। याद रखना, क्यों, क्योंकि सर एक बात बताओ, एक में इंक्रीज हो रहा है, दूसरे में क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। एक में इंक्रीज हो रहा है, यहां मैंने प्लस किया, एलिवेशन था, बढ़ रहा है, नंबर लाइन में देखो आगे जा रहा है तो ऐड करूंगा, यहां नंबर लाइन में पीछे की तरफ आ रहा है, सॉल्यूशन का ग्राफ खींचूंगा, नंबर लाइन में कहां आ रहा है, पीछे की तरफ। तो सर इन दोनों को याद रखो। इवन सर ये याद रखना, केबी की वैल्यू जो होती है आप निकालने जाओगे तो R T F square M upon, sorry R T B square M, T B square M into thousand times delta H क्या आ जाएगा, वेपराइजेशन आ जाएगा। सर ये केबी किस पे डिपेंड करता है, depends on nature of solvent या डिपेंड्स ऑन सॉल्वेंट, सॉल्वेंट कैसा है उसके ऊपर डिपेंड करता है। केएफ को निकालने जाओगे एक्सपेरिमेंटल वैल्यू तो वो क्या हो जाएगा, आर टी एफ का square into M upon thousand times delta H fusion हो जाएगा। तो सर ये वैल्यूज भी याद रखना, केएफ की वैल्यू भी याद रखना।
हो जाएगा सर। तो चार तीन colligative properties, relative lowering of vapour pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point, यहां तक कर लिया। अब सर देखो अपने पास चौथी colligative property and that is known as osmotic pressure. Osmotic pressure क्या है? तो सर ऑस्मोटिक प्रेशर को हम लोग पाई से रिप्रेजेंट करते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर को पाई से रिप्रेजेंट करते हैं। एक्चुअली एक वर्ड होता है osmosis. Osmosis is nothing sir, कहां से कहां, सिर्फ और सिर्फ flow of solvent only, flow of solvent only, सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट का फ्लो, कहां से कहां, ओनली फ्रॉम सर, कहां से कहां sir, solution to solvent to pure solvent to pure solvent to pure solvent to solution. Osmosis किसको बोलते हैं? जो सर कहां से कहां फ्लो करा रहा हो, सॉल्वेंट का फ्लो, सॉल्वेंट का, सॉल्यूट का फ्लो नहीं, सॉल्वेंट का फ्लो, कहां से, प्योर सॉल्वेंट से कहां, सॉल्यूशन टाइप। इसी को रोकने के लिए pressure applied to stop osmosis, pressure applied to stop osmosis, इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, ऑस्मोसिस को रोकने के लिए ही हम लोग क्या बोल देते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर। सर पाई की वैल्यू देखोगे तो pi is nothing C R T, pi is nothing C R T sir concentration into R into temperature. Sir ये सी क्या है, सर सी क्या है, कॉन्सेंट्रेशन, मोल्स पर लीटर में पुट कर दो, मोल्स पर लीटर में पुट कर दो। सर यहाँ पे टेम्परेचर किस में पुट कर दो, कैल्विन में पुट कर दो। ये सर ऑस्मोटिक प्रेशर बहुत ज़्यादा यूज होता है बिकॉज ये जितने भी बायोमोलिक्यूल्स होते हैं उनके पॉलीमर्स में इन सबके ना बॉइलिंग पॉइंट इन सबको निकालने का बहुत काम आता है। तो ये ऑस्मोसिस, ऑस्मोटिक प्रेशर ध्यान रखिएगा। ऑस्मोटिक प्रेशर के अपोजिट ही अगर एक होता है रिवर्स ऑस्मोसिस। रिवर्स ऑस्मोसिस कुछ नहीं सर, रिवर्स ऑस्मोसिस में क्या होगा सर, दोनों में सॉल्वेंट ही फ्लो करता है, बस अपोजिट कर देना। फ्लो ऑफ सॉल्वेंट फ्रॉम क्या हो जाए, from solution to, from solution to pure solvent. और याद रखना ऑस्मोसिस का, ऑस्मोसिस को रोकने के लिए तुमने क्या यूज किया है, ऑस्मोटिक प्रेशर। ऑस्मोसिस को रोकने के लिए तुमने क्या यूज किया है, ऑस्मोटिक प्रेशर। रिवर्स ऑस्मोसिस कब होगा, जब प्रेशर ग्रेटर देन क्या हो जाए, iso, sorry pressure greater than क्या हो जाए, पाई हो जाए। प्रेशर, अप्लाइड प्रेशर जो होना चाहिए वो किससे ज्यादा होना चाहिए, greater than osmotic pressure. Sir यहां पे दो लोगों का अगर ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है तो इस सॉल्यूशन को हम लोग बोल देते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन। अगर दो लोगों का ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है तो इस सॉल्यूशन को हम लोग बोल देते हैं आइसोटोनिक। अगर सर किसी एक का ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा है तो जिसका ज्यादा है उसको हम लोग बोल देते हैं हाइपरटोनिक, जिसका ज्यादा है उसको हम लोग बोल देते हैं हाइपरटोनिक, और इसको हम लोग बोल देते हैं हाइपोटोनिक। आप सर बायो पढ़ते हो, आपको ही पता है बायो के अंदर जो सेल्स के अंदर मूवमेंट है बिकॉज ऑफ ऑस्मोसिस ही हो रहा है। रूट से हम लेके ऊपर तक पानी को लेके मूव करा रहे हैं बिकॉज ऑफ ऑस्मोसिस कराते हैं। तो ये सारी चीजें ऑस्मोटिक प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर चारों Colligative Properties सबसे यूजफुल चीज है पक्का। तो ये सर ऑस्मोटिक प्रेशर हो गया। ये चार चीजें, चारों Colligative Properties खत्म कर ली हम लोगों ने। तो अब आते हैं सर मैक्सिमम और चौथे पॉइंट पे, वो क्या है मेरे पास, वो है Van't Hoff Factor. वो क्या है मेरे लिए, Van't Hoff Factor. Fourth, fourth point इस चैप्टर का, ठीक है ना। I know थोड़ा सा जिन लोगों को लग रहा हो बहुत लंबा हो गया भाई, चैप्टर को इतना ही फास्ट हम लोग रिवाइज कर सकते हैं। आप मेरे साथ साथ कुछ पॉइंट्स आपको और ऐड करने हैं, वो एनसीईआरटी और अपने नोटबुक को देखिए, वहां से भी आप ऐड कर सकते हैं। Van't Hoff Factor को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं? आई से रिप्रेजेंट करते हैं। Van't Hoff Factor निकालने के तरीके अलग अलग होते हैं। कोई बोलता है कि सर अपने पास observed colligative property, observed colligative property divided by Van't Hoff Factor मैं दो तीन तरीके से निकाल सकता हूं, upon calculated calculated colligative property, observed upon calculated colligative property से भी निकाल सकता हूं। कोई बोलता है कि सर आई की वैल्यू आप चाहो तो सर ऐसे भी निकाल सकते हो, number of particles, number of particles after dissociation, after dissociation और association, number of particles after dissociation और एसोसिएशन। सर आप number of particles after dissociation divided by number of particles before भी कर सकते हैं, number of particles before dissociation या फिर एसोसिएशन। सर एक चीज याद रखिएगा, Van't Hoff Factor आता किसके लिए है, तो याद रखना ये सिर्फ और सिर्फ किसके लिए आता है, इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए। ये सिर्फ और सिर्फ किसके लिए वैलिड है, valid for electrolytes. Non electrolytes के केस में, for non electrolytes, for non electrolytes sir अगर नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात करेंगे तो नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स में आई की वैल्यू फिक्स्ड हो जाती है, कितनी, वन होती है। नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स ना ही डिसोसिएट करेंगे ना ही एसोसिएट करेंगे, पहले जितने पार्टिकल्स होंगे बाद में भी उतने ही रहेंगे, तो इनके अंदर कोई टेंशन होती ही नहीं है। और Van't Hoff Factor निकालने का एक और तरीका होता है sir, normal molar mass, normal molar mass upon abnormal molar mass. Normal molar mass जो कि आप फॉर्मूले से निकालते हो, किसी का केमिकल फॉर्मूला दिया उससे निकालते हो, अपॉन एबनॉर्मल मोलर मास जो कि आप सॉल्यूशन के अंदर ऑब्जर्व करते हो। तो आई Van't Hoff Factor ये तीन चीजें निकाल के देता है, तीन चीजों से निकल सकता है। एग्जाम हॉल में आपके ऊपर सबसे ज्यादा जो फार्मूला बेस्ड होता है वो सेकंड वाला होता है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स वाला। सबसे ज्यादा अगर कोई यूज करा जाता है तो वो सेकंड वाला यूज किया जाता है कि number of particles after dissociation, before dissociation. यहां पे इलेक्ट्रोलाइट्स में हम बात करते हैं तो इलेक्ट्रोलाइट्स में दो टाइप के केसेस आ जाते हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात करें तो इलेक्ट्रोलाइट्स दो टाइप के होते हैं। एक होते हैं कि सर ये क्या करते हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स हैं तो इनके केस में टेंशन नहीं है। क्यों? क्योंकि इनका हंड्रेड परसेंट क्या होना है, डिसोसिएशन या फिर एसोसिएशन। यहां पे हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन होता है या फिर क्या हो जाता है, एसोसिएशन हो जाता है। लेकिन सर अगर वीक इलेक्ट्रोलाइट्स को लेके आप चलते हो तो वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के केस में ही लोचा है सर। जितनी आप केमिस्ट्री में देखोगे चाहे आयनिक हो, सब जगह वीक वाला ही परेशान करेगा। इसमें क्या होगा सर, ये लेस देन, अगर मैं बात करूं लेस देन हंड्रेड परसेंट एसोसिएशन या फिर डिसोसिएशन करते हैं, एसोसिएशन या फिर डिसोसिएशन करते हैं, लेस देन हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन या फिर एसोसिएशन करते हैं। तो वीक इलेक्ट्रोलाइट में ये। सर अगर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, मैं पहले स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की बात कर लेता हूं। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है तो अगर उसके केस में डिसोसिएशन हो रहा है, मान लो ए टू बी थ्री है, तो सर ये डिसोसिएट होगा टू ए प्लस थ्री में, सर थ्री, आ, थ्री बी माइनस टू में। तो सर यहाँ पे अगर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, डिसोसिएशन है, तो आई की वैल्यू क्या होगी? सर देख लो अपने पास कितने पार्टिकल्स आफ्टर डिसोसिएशन, कितने पार्टिकल्स हैं, टू और थ्री, शुरुआत में कितने हैं, वन, तो आई की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव। सर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स है, सर अगर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, अगर मैं बोलूं फोर ए है, किसमें कन्वर्ट हो गया, ए फोर में, तो सर आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, सर वन बाई फोर हो जाएगी। सर अगर मैं बात करता हूं वीक इलेक्ट्रोलाइट्स में, तो वीक इलेक्ट्रोलाइट्स में देख लो, वीक इलेक्ट्रोलाइट्स में क्या होता है, आपको क्या करना होता है, there is a word known as alpha, alpha is nothing degree of dissociation या फिर association. There is a word known as alpha, degree of dissociation या फिर क्या करते हैं हम लोग, एसोसिएशन। और डिग्री ऑफ डिसोसिएशन और एसोसिएशन क्या करता है सर, ये ध्यान से सुनना अपने पास। अगर आप कोई बंदा अगर एक पार्टिकल देखो यहाँ पे, अगर ये टूटता है, एन पार्टिकल्स में टूट रहा है, ध्यान सुनना, अगर एन पार्टिकल्स में टूट रहा है तो इसका Van't Hoff Factor क्या होता है, one plus N minus one into alpha. अगर आप डिसोसिएशन करते हो, अगर आप डिसोसिएशन कर जाते हो, अगर आप एन पार्टिकल्स में डिसोसिएट करते हो तो one plus N minus one into alpha. और अगर किसी ने बोला कि सर यही बंदा अगर एसोसिएट कर गया, अगर किसी ने बोला कि सर यही बंदा एसोसिएट कर गया, तो एसोसिएट कर गया तो क्या हो जाएगा, एसोसिएशन के केस में सर इसी का फॉर्मूला आपके लिए शॉर्टकट में क्या हो जाता है, one plus one by N minus one into alpha. I की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई की वैल्यू क्या हो जाएगी एसोसिएशन के केस में, एसोसिएशन के केस में one plus one by N minus one into alpha. देखो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है तो टेंशन नहीं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स काउंट करो, डिवाइड बाय इनिशियल कर दो, चाहे एसोसिएशन हो चाहे डिसोसिएशन हो। सर एक नॉर्मल सी चीज याद रखना, डिसोसिएशन होगा, जब भी डिसोसिएशन होगा तो सर आपका आई की वैल्यू ग्रेटर देन वन आएगी, और अगर एसोसिएशन होगा तो आपकी आई की वैल्यू हमेशा लेस देन वन आएगी। क्यों? क्योंकि सर अगर आप डिसोसिएट करते हो तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स ज्यादा होते हैं, अगर आप एसोसिएट करते हो तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या होते हैं, कम। अगर आप डिसोसिएशन करते हो तो सर याद रखना आपका जो ऑब्जर्व्ड है नॉर्मल मोलर मास है, आपका जो नॉर्मल मोलर मास है सर वो क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा एबनॉर्मल से। आपका जो नॉर्मल मोलर मास है एबनॉर्मल से ज्यादा। अगर आप एसोसिएट करते हो, अगर आप नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऐड कर लेते हो सॉल्यूशन के अंदर, आपका मोलर मास क्या हो जाता है, ज्यादा हो जाता है। तो डिसोसिएशन में ग्रेटर देन वन, एसोसिएशन में less than one. Molar mass normal greater than one dissociation में, बिकॉज आप टूट जाते हो, और यहां पे क्या हो जाता है, एसोसिएट हो जाता है। तो ये सब चीजें जैसे ही मुझे किसने बोला कि सर Van't Hoff Factor आपने निकालना शुरू किया, स्ट्रॉन्ग के लिए निकाला, वीक के लिए निकाला, यहां Van't Hoff Factor से होगा क्या सर? देखो अभी तक जो आप Colligative Properties निकाल रहे थे ना, वो नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए निकाल रहे थे, नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए निकाल रहे थे। क्या था तो sir delta P upon P one naught क्या था, delta P upon P one naught क्या था, काई टू था। सर, सर डेल्टा टी बी क्या था, के बी इंटू एम था। सर डेल्टा टी एफ क्या था, के एफ इंटू एम था।
और पाई की वैल्यू क्या थी, सी आर टी थी। लेकिन यही फॉर्मूला अगर इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात करें तो इलेक्ट्रोलाइट्स में चेंजेस आएंगे और इलेक्ट्रोलाइट्स में क्या हो जाएगा, delta P upon P one naught. Sir सारे के सारे Colligative Properties किससे मल्टीप्लाइड हो जाएंगी सर, राइट साइड में K B into M. Sir delta T F की वैल्यू क्या आ जाएगी, I into K F into M, और पाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, आई इंटू सी आर टी। तो ये निकालते रहो सर, सारी प्रॉपर्टीज अपने पास क्या हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे। अब देख ले Van't Hoff Factor निकालने के यही दो तीन तरीके हैं। आई और अल्फा के बीच का रिलेशन निकालो। आई और अल्फा आता कब है, वीक इलेक्ट्रोलाइट्स में। वीक इलेक्ट्रोलाइट्स में जहां 100% डिसोसिएशन हो रहा है, 100% एसोसिएशन हो रहा है, उसके केस में सोचना तक नहीं है सर, ये वीक इलेक्ट्रोलाइट्स में ही सोचना है। Van't Hoff Factor आपको निकालना है, Van't Hoff Factor से आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है राइट हैंड साइड में। सारी Colligative Properties की वैल्यू Van't Hoff Factor टाइम्स हो जाती हैं, आई टाइम्स हो जाएंगी। तो सर इसका ध्यान रखना है पक्का। अब इस तरह की चीजें आपको आराम आराम से अटेम्प्ट करनी है। सारे के सारे फॉर्मूलाज मैंने आपको रिवाइज करा दिए। आई होप सबने इस लेक्चर को एंजॉय किया होगा, सबने अपने अपने हिसाब से देखा होगा कि हाँ सर मैं किस तरह से चीज़ों को रिलेट कर पा रहा हूँ, किस तरह की नहीं कर पा रहा हूँ। ट्राई करो सर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने से पहले फॉर्मूलाज दिमाग में फिट रहे, ताकि सर NEET ना, एग्जाम मतलब देना, हम एग्जाम से डरे ना, हम क्वेश्चन में फॉर्मूला ना भूलें, ये बेसिक चीज़ ध्यान रखना पक्का। तो सर अगले लेक्चर में अलग से फिर से एक रिवीजन Mind Map आने वाला है आपके लिए नए चैप्टर्स का। तो ऐसे नए नए चैप्टर्स के रिवीजन्स करते जाइए फास्ट फास्ट। ऑलरेडी आपने ये क्लास कर लिया होगा, आपने मतलब, अ, ये चैप्टर्स पहले से किए होंगे, बस हम लोग इस रिवीजन सीरीज में आपको Mind Map सीरीज में बस एक चैप्टर का Mind Map बना के दे रहे हैं कि ये फॉर्मूलाज इंपॉर्टेंट है, इनकी इनकी जरूरत आपको बार बार पड़ेगी पक्का। तो आई होप सब लोग ये लेक्चर एंजॉय कर रहे होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए ओके बाय बाय।